हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपका ऑप्शन लर्निंग सीरीज़ की एक और वीडियो में। आज हम थर्ड टॉपिक कवर करने वाले हैं जिसका नाम है बेसिक Options Strategies. दोस्तों इस सीरीज़ में हमने इससे पहले कवर किया था फर्स्ट टॉपिक जिसका नाम था understanding the options. Understanding the options में दोस्तों मैंने आपको बताया था Options की बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में, यानी कि कॉल ऑप्शन क्या होता है, पुट ऑप्शन क्या होता है, स्ट्राइक प्राइस क्या होता है, अंडरलाइंग एसेट्स क्या होते हैं, टाइम वैल्यू क्या होती है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया था। साथ ही साथ में मैंने आपको ये भी बताया था कि किस कंडीशन में हमको Options बाय करने चाहिए और किन कंडीशन में हमको Options सेल करने चाहिए। सेकंड टॉपिक था हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, जहाँ पे हमने आपको बताया कि मार्केट में किस तरीके से आप मार्केट की कंडीशंस को समझ सकते हैं और आप कैसे एनालाइज कर सकते हैं कि मार्केट ऊपर जाने वाली है या नीचे जाने वाली है। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप फर्स्ट और सेकंड पार्ट ज़रूर देखिए और उसके बाद आप थर्ड वीडियो देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करता हूं आज की वीडियो और बात करता हूं बेस्ट Option Strategies के बारे में। तो दोस्तों पहली स्ट्रेटेजी जो मैं आपको बताने वाला हूं उसका नाम है बटरफ्लाई। और दोस्तों ये स्ट्रेटेजी मैं स्पेशली यूज़ करता हूं सिर्फ एक्सपायरी के दिन। दोस्तों ये एक बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजी है जिसमें आपको बहुत ही बेहतरीन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिलता है। इसमें आपको normally one is to fifteen, one is to twenty से लेके वन इज़ टू टेन तक का रिस्क रिवॉर्ड मिल जाता है। यानी कि अगर आप दस रुपये का रिस्क लेते हैं वहाँ पे आपको उसके सामने सौ रुपये तक का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों चलिए समझते हैं कि ये स्ट्रेटजी के बारे में। सबसे पहले दोस्तों ये स्ट्रेटजी हमें कब लेनी चाहिए? दोस्तों ये स्ट्रेटजी हम ले सकते हैं केवल एक्सपायरी के दिन। जैसे मैंने आपको बताया एक्सपायरी के दिन ग्यारह बजे से पहले पहले हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ये स्ट्रेटजी लें। जितना जल्दी हम ये स्ट्रेटजी लेंगे हमारी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन उतनी ही कम रहेगी और हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो उतना ही ज़्यादा बढ़िया होगा। तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या है दोस्तों, इसमें ये स्ट्रेटजी हमें कैसे स्टार्ट करनी है? तो सबसे पहले हमें इस स्ट्रेटजी में एस्टिमेट करना पड़ता है वो लेवल जहाँ पे हमें लगता है कि आज एक्सपायरी होगी। यानी कि अगर मैं बैंक Nifty की बात कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल, तो ये जो नीचे मैंने आपको ऑप्शन चैन Share किया है ये पंद्रह जून का क्लोजिंग का ऑप्शन चैन है। ये मेरा पंद्रह जून दो हज़ार बाईस का एंड ऑफ द डे का ऑप्शन चैन है और सोलह जून दो हज़ार बाईस की एक्सपायरी है। तो मुझे सबसे पहले ये एस्टिमेट करना पड़ेगा कि भाई सोलह जून दो हज़ार बाईस को बैंक Nifty किस लेवल पे एक्सपायरी दे सकता है। तो मैंने जैसे मैंने अपनी तरफ से एस्टिमेट किया है कि थर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड पे बैंक Nifty एक्सपायर करेगा। तो दोस्तों आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि भाई हमें कैसे पता लगेगा कि बैंक Nifty किस लेवल पे एक्सपायर करेगा, राइट। तो दोस्तों इसके लिए आप सिर्फ गेस कर सकते हैं, इसमें ऐसा कोई भी तरीका नहीं है कि जिससे आप अपना जिससे आप श्योर हो सके कि बैंक Nifty किस लेवल पे एक्सपायर होगा। तो वो गेस करने के लिए आप या तो यूज़ कर सकते हैं मैक्सिमम ओ आई बिल्डअप को आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम ओ आई कहाँ पे, यानी कि मैक्सिमम ओपन इंटरेस्ट किस लेवल पे बिल्ड हो रहा है। तो जैसे कि अगर आप ये ऑप्शन कॉल ऑप्शन की सीरीज़ देखेंगे तो इस दिन मार्केट 33,339 पे क्लोज हुआ था, राइट। और आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 33,339 पे जब मार्केट क्लोज हुआ है तो मुझे 41 लैक्स का यहाँ पे ओ आई आ रहा है, 43 लैक्स का यहाँ आ रहा है, 44, 45 लैक्स का यहाँ पे ओ आई आ रहा है। इसी तरीके से अगर आप पुट साइड पे भी देखोगे तो यहाँ पे आपको 43, 42, 41, 40, 39 इस तरीके का आपको ओ आई देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैंने मेरे को ऐसा लगता है कि 33,200 का जो लेवल है इसमें थोड़ी सी आपकी गट फीलिंग होगी कि 33,339 पे मार्केट बंद हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे नीचे गिर के बंद हो सकता है अगले दिन। 33,500 नेक्स्ट उसका रेजिस्टेंस लेवल है, तो उस पर जाने की बजाय मुझे लगता है 33,200 के आसपास मार्केट बंद हो सकता है। दूसरा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ओ आई बिल्डअप की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, 44.6 और 41.57, यानी कि मोटा मोटी अगर मैं देखूँ तो 86 लैक्स के आसपास, 86.3 लैक्स के आसपास का यहाँ पे ओ आई बिल्डअप मिल रहा है मुझे। तो ये 33,200 का लेवल मैंने उस बेसिस पे चूज़ किया है। कोई भी ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि जिसके बेसिस पे आप ओ आई लेवल को चूज़ करेंगे। Maximum risk, maximum risk strategy में क्या है? मैक्सिमम रिस्क स्ट्रेटजी में वही है जो हमारी मैक्स कॉस्ट है, यानी कि फोर रुपीज़ मल्टीप्लाई कर दिया ट्वेंटी फाइव से, तो यानी कि अगर हम एक लॉट लेते हैं तो हमारी हंड्रेड रुपीज़ की यहाँ पे कॉस्ट है, हमारा मैक्सिमम रिस्क है हंड्रेड रुपीज़ का पर लॉट। मैक्सिमम गेन आप देखिए तो भैया मैक्सिमम गेन जो यहाँ पे बनेगा वो हमारा मैक्सिमम गेन बनेगा हंड्रेड रुपीज़ का, यानी कि अगर एक लॉट की बात करूँ तो twenty five hundred rupees पर लॉट। तो आप देख सकते हो मेरा जो रिस्क रिवॉर्ड है वो कितना फेवरेबल आ रहा है। हंड्रेड रुपीज़ के रिस्क के सामने मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का रिवॉर्ड अर्न कर सकता हूँ। तो मेरी one is to twenty five की रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे मुझे मिल रही है। तो दोस्तों अगर इस स्ट्रेटजी में ऐसा नहीं है कि हमें आ, हम हमेशा इसके अंदर प्रॉफिट कमाएंगे, हम हमेशा इसके अंदर हमें आ, इतना मैक्सिमम हम मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे, लेकिन ये स्ट्रेटजी इस तरीके की है कि जो हमने एस्टिमेट किया है, अगर मार्केट बारह, साढ़े बारह, एक, डेढ़, दो बजे तक भी उस लेवल के आसपास रहती है तो जो हमारी ये चार रुपये की कॉस्ट है ये धीरे धीरे बढ़ के आठ रुपये, बारह रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये पहुंच सकती है। ये डिपेंड करता है कि कितने बजे तक मार्केट उस लेवल के आसपास रहती है। जैसे अगर मान लीजिए डेढ़ बजे के आसपास अगर आप देखते हो मार्केट उस समय चल रही है तैंतीस हज़ार दो सौ पचास, तो आप देखोगे कि जो इसकी कॉस्ट है वो बीस से पच्चीस रुपये के आसपास चल रही है। तो आप अपना वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हो। आपने चार रुपये का आपने मैक्सिमम रिस्क लिया था, बीस पच्चीस रुपये पे आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। या फिर अगर आप उसको इस तरीके से प्ले करना चाहते हो कि आप इसको एक्सपायरी तक ही आप देखना चाहते हो तो आप उस तरीके से भी इसको प्ले कर सकते हो। उस केस में अगर मार्केट में हमारी, अगर उस केस में हमारी किस्मत अच्छी रहती है और मार्केट एग्जैक्टली तैंतीस हज़ार दो सौ पे ही बंद हो जाती है तो हमारे को पूरे हंड्रेड पॉइंट्स का प्रॉफिट होगा। यानी कि हमारे को फोर फोर पॉइंट्स की हमारी कॉस्ट थी तो हमें पूरे नाइन्टी सिक्स पॉइंट्स का यहाँ पे प्रॉफिट होगा। तो ये हमारी पहली स्ट्रेटेजी है जो हम सिर्फ एक्सपायरी के दिन पे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट स्ट्रेटजी मैं आपको बताने वाला हूँ Option Buying के लिए। तो दोस्तों जनरली मैं Option Buying नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आपको Option Buying करनी है तो मैं आपके लिए भी एक स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ। इस स्ट्रेटजी का नाम है Range Breakout Strategy. तो इस स्ट्रेटजी में अब आपको देखिए क्या करना है। सबसे पहले आपको 15 मिनट कैंडल में आपको चार्ट ओपन करना है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो ये है 15 मिनट का। 15 मिनट टाइम फ्रेम में मैंने ये चार्ट ओपन किया है और इसमें मैं सबसे पहले फर्स्ट 45 मिनट्स ऑफ द डे यानी कि 9:15 से लेके 10 बजे तक मैं देखूंगा कि भाई मार्केट के अंदर क्या ट्रेंड चल रहा है, मार्केट में क्या हाई पॉइंट और क्या लो पॉइंट बना है। तो आप ये देखिए जो मेरी फर्स्ट कैंडल है ये मेरी फर्स्ट कैंडल हो गई, ये मेरी सेकंड कैंडल हो गई और ये मेरी थर्ड कैंडल हो गई। तो मैं इन तीन कैंडल्स के बेसिस पे मार्केट की रेंज निकालूंगा कि आज मेरे को मार्केट में क्या रेंज एक्सपेक्टेड है। चलिए देखते हैं किस तरीके से ये काम करेगा। तो आप देखिए ये जो है मैंने मार्केट में रेंज निकाली है। ये जो कैंडल है फर्स्ट कैंडल है, इसी का जो लो है वो इन तीनों कैंडल्स में से, ये जो फर्स्ट कैंडल मैंने लिखी थी, सेकंड कैंडल और थर्ड कैंडल, तो मुझे ये देखना है कि भैया इन तीनों कैंडल में से लोएस्ट लो क्या है, लोएस्ट लो क्या है। तो लोएस्ट लो है मेरा 33,082। आप देख सकते हो कि जो मेरी फर्स्ट कैंडल है उसका जो लो है वो इन तीनों कैंडल में सबसे लो, सबसे नीचे है, सबसे कम है। इसी तरीके से जो फर्स्ट कैंडल है उसका ही हाई इन तीनों कैंडल में सबसे ज़्यादा ऊपर है। तो फर्स्ट कैंडल का ही हाई हाईएस्ट हाई है और फर्स्ट कैंडल का लो ही लोएस्ट लो है। तो मेरी जो रेंज बन गई वो बन गई 33,263 से लेके 33,082 की। ये मेरी डे की रेंज बन गई। अब मैं आगे क्या करूँगा मैं आपको बताता हूँ। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देखिए हम क्या करेंगे, हम अब वेट करेंगे कि कब हमारी ये डे रेंज टूटती है। तो हमें वेट करना है क्लोजिंग बेसिस का। 15 मिनट क्लोजिंग बेसिस पे जब मेरी ये रेंज ब्रेक होगी, 15 मिनट क्लोजिंग बेसिस पे जब मेरी ये रेंज ब्रेक होगी तब मुझे क्या करना है, अगर ये हाईएस्ट हाई वाली रेंज ब्रेक होती है तो मैं कॉल ऑप्शन बाय करूँगा। अगर मेरी लोएस्ट लो वाली रेंज ब्रेक होती है तो मैं पुट ऑप्शन बाय करूँगा। समझ लीजिए, समझे। तो आप ये देखिए, ये मेरी फर्स्ट कैंडल थी, ये मेरी सेकंड कैंडल थी, ये मेरी थर्ड कैंडल थी। उसके बाद ये फोर्थ कैंडल बनी, इसमें ना मेरा हाई ब्रेक हुआ ना मेरा लो ब्रेक हुआ। ये फिफ्थ कैंडल बनी, इसमें भी ना हाई ब्रेक हुआ ना लो ब्रेक हुआ। जो ये सिक्स्थ कैंडल बनी है, ये इसने मुझे क्लोजिंग बेसिस पे मेरा हाई ब्रेक किया है, इसने मेरे हाई को क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक किया। अगर ये ऊपर जाती और वापस से नीचे आके बंद हो जाती तो मैं इस कैंडल को कंसीडर नहीं करता।
लेकिन क्योंकि इस कैंडल ने मेरे को क्लोजिंग बेसिस पे ऊपर जाके क्लोज दिया है तो इसलिए मैं इस कैंडल में मान के चलूँगा कि अब मेरी एंट्री कंडीशन फुलफिल हो गई है और यहाँ पे उसी के अकॉर्डिंग मैं कॉल ऑप्शन को बाय करूँगा। तो अब देखिए मैंने उसी कंडीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे कॉल ऑप्शन को बाय किया। ये कैंडल क्लोज हुई 33,290 पे। मैंने आपको बोला कि मैं वेट करूँगा इस कैंडल को क्लोज होने का, तो ये कैंडल क्लोज हुई है 33,290 पे। यहाँ पे मैं एंट्री करूँगा। अब मेरे को, क्योंकि मैं Option Buying कर रहा हूँ तो उस केस में मुझे स्टॉप लॉस और टारगेट भी पहले से ही डिफाइन कर देने हैं, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। स्टॉप लॉस आपको क्या रखना है। स्टॉप लॉस या तो आपका होना चाहिए लोएस्ट लो से 25 पॉइंट्स बिलो का। अगर जैसे आपने कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हो तो जो भी आपका ये लोएस्ट लो है, जो कि था मेरा 32,082 का लोएस्ट लो था, उसमें मैं पच्चीस रुपये पच्चीस पॉइंट्स का और एक मार्जिन, एक बफर ऐड कर दूंगा, तो 32,057 का मेरा स्टॉप लॉस बन जाएगा कि भाई इससे ज़्यादा अगर मार्केट नीचे चली जाती है तो मेरे को अपने कॉल ऑप्शन में पूरा का पूरा लॉस बुक करना पड़ेगा। लेकिन कभी-कभी हो सकता है कि भाई ये जो रेंज है, मैं 33,290 पे एंट्री कर रहा हूँ तो 32,057 जो है ऑलमोस्ट ढाई सौ पॉइंट नीचे है, ऑलमोस्ट 250 पॉइंट नीचे है। तो अगर मैं इतने नीचे तक जाने का वेट करूँगा तब तक मेरा कॉल ऑप्शन वैसे भी 60-70% वैल्यू लूज़ कर जाएगा। तो उस केस में मैंने यहाँ पे बोला है कि भैया 175 पॉइंट्स का मैक्सिमम आपको स्टॉप लॉस रखना है, यानी कि अगर जो मेरा ये फर्स्ट कंडीशन है इसमें जो मेरा स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है वो ज़्यादा निकल के आ रहा है तो आपको मैक्सिमम 175 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रखना है। तो 33,290 से मैं 175 माइनस कर दूंगा तो मेरा आंसर निकल के आएगा 32,115। तो यानी कि मेरा जो स्टॉप लॉस है वो हो जाएगा 32,115 का। ये जो मेरी लाइन दिख रही है ये मेरा एक्चुअल में स्टॉप लॉस बन जाएगा। तो अब आपको जब आपने एंट्री कर रहे हो तो अब आपको एंट्री में पता लग गया कि आपने यहाँ पे एंट्री करनी है। उसके बाद आपको स्टॉप लॉस भी पता लग गया कि ये आपका स्टॉप लॉस है। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिर्फ वेट करना है कि या तो आपका स्टॉप लॉस हिट होगा या आपका टारगेट हिट होगा। टारगेट भी मैंने आपको बताया कि जो भी आपका स्टॉप लॉस डिसाइड होता है, जो भी आपका ये स्टॉप लॉस डिसाइड होता है वो जितना भी पॉइंट ऊपर नीचे है उसका आप 1.5 टाइम्स का टारगेट बना लीजिए। तो अगर आपका पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग मान लीजिए स्टॉप लॉस 90 पॉइंट नीचे होता तो आपका टारगेट जो है 90 इंटू वन पॉइंट फाइव बन जाता है, यानी कि 135 पॉइंट का आप टारगेट ले लेते। इस केस में हमारा जो स्टॉप लॉस है वो 175 पॉइंट्स नीचे है, तो इसलिए मैंने टारगेट भी बोल दिया कि 250 पॉइंट के आसपास होना चाहिए। तो 250 पॉइंट ऊपर मैंने यहाँ पे टारगेट बना दिया, वो हो गया आपका 33,540। ठीक है, अब बस हमें वेट करना है कि हमारा या तो टारगेट हिट हो या हमारा स्टॉप लॉस हिट हो, और उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपनी पोजीशंस एग्जिट करेंगे। लकीली इस दिन हमारा <clears throat> तो लकीली इस दिन हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, डायरेक्टली मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर जाती रही और around three P M, around three P M market ने यहाँ पे हमारा 540 का टारगेट भी हिट किया और हमने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लिया।
चलिए दोस्तों, अब मैं बात करता हूँ अपनी तीसरी और आखिरी स्ट्रेटेजी के बारे में, जो कि एक ऑप्शन सेलिंग से रिलेटेड स्ट्रेटेजी है। तो दोस्तों ये स्ट्रेटेजी भी जो हमने फर्स्ट स्ट्रेटेजी सीखी थी, तो बेसिक रूल्स तो वही हैं कि हम यहाँ पे भी फर्स्ट 15 मिनट्स की जो थ्री कैंडल्स होती हैं, फर्स्ट 15 मिनट्स की जो मेरी थ्री कैंडल्स होती है, पहले हम उन तीन कैंडल्स का वेट करते हैं, उन उन तीन कैंडल्स का हम वेट करते हैं और फिर उन कैंडल्स के बेसिस पे हम रेंज निकालते हैं। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे चार्ट में हमने यहाँ पे उन फर्स्ट थ्री कैंडल्स के बेसिस पे हमने रेंज निकाली है, जो भी हाईएस्ट हाई और हाईएस्ट लो आया है। उसके बाद हम देखते हैं कि अगर मार्केट इसी रेंज के विद इन ट्रेड करती है तो हम यहाँ पे अपनी ऑप्शन सेलिंग स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हमने मार्केट की रेंज बना ली कि भाई thirty three thousand six fifty eight और thirty two thousand one eighty। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसी लेवल के आसपास की स्ट्राइक्स को सेल करेंगे और मार्केट का वेट करेंगे कि मार्केट हमारे को किस तरीके का रिटर्न उस दिन प्रोवाइड करती है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, जब आपने रेंज बना ली thirty three thousand six fifty eight और thirty two thousand one eighty की, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो कॉल है एक कॉल को शॉर्ट करना है जिसका स्ट्राइक प्राइस हाईएस्ट हाई के आसपास का होगा। यानी कि जैसे thirty three thousand six fifty eight है तो आप thirty three thousand seven hundred की कॉल को सेल कर सकते हो, thirty three thousand seven hundred की कॉल को आप सेल कर दोगे। इसी तरीके से लोएस्ट लो जो है आपका है thirty two thousand one eighty, तो यहाँ पे आप मे बी thirty two thousand one hundred की पुट लेकर उसको आप सेल कर दोगे, राइट। Thirty two thousand one eighty है तो thirty two thousand one hundred की पुट को आप सेल कर दोगे। यहाँ पे दोस्तों हमें ध्यान क्या रखना है, एडिशनल कंडीशंस मैंने क्या बताई है कि एक तो आपको ये ट्रेड सिर्फ 10 बजे के बाद लेना है, क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि हम पहले 15 मिनट, पहले 45 मिनट्स तो हम ये देखते हैं कि डे की रेंज क्या बन रही है, तो इसलिए 10 बजे से पहले हम ये ट्रेड नहीं ले सकते। सेकंड कंडीशन ये है कि जो कॉल और पुट का प्राइस है, जो इन दोनों स्ट्राइक्स का प्राइस है वो ऑलमोस्ट सेम होना चाहिए। ये ऑलमोस्ट सेम कब होगा, जब हमारा मार्केट प्राइस जो है वो इन दोनों के बीच में होगा, यानी कि 33,100 से लेके 33,700 के जब बीच में हमारा प्राइस होगा, जब हमारा मार्केट प्राइस इनके दोनों के बीच में चल रहा होगा, तब ये हमारा कॉल और ऑप्शन का प्राइस सेम होगा। तो हमें ये देखना है कि जब मार्केट ये 33,400 के लेवल के आसपास आती है ना, तब हमारे को ये ट्रेड लेना है। तो, तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, आप देखिए फर्स्ट कैंडल ये हो गई हमारी, सेकंड कैंडल, थर्ड कैंडल हो गई। इसके बाद हमें वेट करना है 400 के आसपास मार्केट आने का। तो आप देखिए ये जो आप हमें हम वेट कर रहे हैं मार्केट का इस लेवल के आसपास आने का, ये जो हमारी लाइन जा रही है इस लेवल के आसपास हम मार्केट का वेट करेंगे कि मार्केट इस लेवल के आसपास आएगी, तब हम 33,700 और 33,100 की कॉल और पुट को सेल करेंगे। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो हमारी फोर्थ कैंडल आ रही है, ये फोर्थ कैंडल ऑलमोस्ट जो इसका लो है ये thirty three thousand four twenty four thirty के आसपास का बन रहा है। तो जब मार्केट इस लेवल के आसपास आएगी तो हम अपनी कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, राइट। अब इसमें हमें क्या करना है, इसमें हम प्रॉफिट कब बुक करेंगे या स्टॉप लॉस क्या रखेंगे तो वो मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे इस लेवल पे जब मार्केट आई तो इसका प्राइस जो चल रहा था वो फॉर एग्जांपल चल रहा था 275 एंड 250, ठीक है, ये इन दोनों का प्राइस चल रहा था। तो यानी कि जो हमारे को कंबाइंड प्रीमियम रिसीव हुआ वो कितना रिसीव हुआ, 275 plus 250 is equal to 525, इतना हमारे को कंबाइंड प्रीमियम रिसीव हुआ। अब हम क्या करेंगे, हम अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे 15% का, यानी कि इस 525 में 15% का स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो इसका 15% कितना हो गया, ऑलमोस्ट आप लगा लीजिए कुछ हो गया 78 के आसपास का, ठीक है। तो हम इसको इसमें ऐड कर देंगे 525 प्लस 78 हम इसमें ऐड कर देंगे, तो हमारा स्टॉप लॉस जो बन जाता है वो लगभग लगभग हमारा बन जाता है 603 के आसपास का। तो अगर हमारा इन दोनों स्ट्राइक्स का जो प्राइस है वो 603 से भी ऊपर चला जाता है, अगर हमारा प्राइस 603 को भी क्रॉस कर लेता है, इसके भी ऊपर चला जाता है, तो हम अपना स्टॉप लॉस बुक कर सकते हैं, स्टॉप लॉस बुक कर लेंगे। अदरवाइज़ हम क्या करेंगे, जो अपना स्टॉप लॉस है उसको हम 15% के बफर के हिसाब से ट्रेल करते रहेंगे। इसका मतलब क्या होता है कि जब हमने ये ट्रेड लिया तो 525 की कंबाइंड कॉस्ट थी, एक घंटे बाद आप देखोगे तो भैया ये 525 जो है ना ये थोड़ा सा कम हो गया होगा, मे बी 500 पे आ गया होगा। तो अब हमारा जो स्टॉप लॉस है वो इसका 15% हो जाएगा, तो इसका 15% हो जाएगा तो वो मान लीजिए हो गया 575। तो अब हमारा जो स्टॉप लॉस है वो 603 से कम होकर 575 हो गया। इस तरीके से हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहेंगे और at end of the end of the day end of the day हम क्या करेंगे, जो भी हमारा प्राइस चल रहा होगा एंड ऑफ द डे का मतलब आप ये लगा लीजिए 245 के बाद कभी भी, 245 के बाद कभी भी, पूरा कभी भी साढ़े तीन बजे तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आखिरी के आधे घंटे में आ, कभी भी वॉलेटाइल मूव आ जाता है। तो इसलिए 245 के बाद आपकी मर्ज़ी है, कभी भी आप जो है देख सकते हो कि प्राइस कितना चल रहा है। जैसे 575 से मान के चलिए ये 450 आ गया, तो हम इसको 525 पे हमने ख़रीदा था, अब ये 450 प्राइस हो गया, तो हमारे को 75 पॉइंट्स का प्रॉफिट हो रहा है। तो हम यहाँ पे इसको सेल कर देंगे, हम अपना यहाँ पे मतलब दोनों स्ट्राइक्स को बाय कर लेंगे और हम अपना ये 75 प्रॉफिट पॉइंट्स का जो प्रॉफिट है ये हम बुक कर लेंगे, राइट। तो ये बेसिकली ये स्ट्रेटेजी है ऑप्शन सेलिंग वाली।
दोस्तों, अब मैं बात करने वाला हूँ स्काई क्लब मेंबरशिप के बारे में। स्काई क्लब आपको देता है बहुत सारे एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स, जैसे कि daily market analysis and live updates, access to automated trade signals tool, lifetime access to live webinars, brokerage cashback contest and exclusive discounts on all Sky Wealth services. But दोस्तों, इनमें से सबसे बड़ा बेनिफिट जो स्काई क्लब आपको ऑफर करता है वो है वन टू वन मेंटोरशिप। दोस्तों, बहुत बारी हम कोई ऐसा ट्रेड ले लेते हैं जहाँ पे हमें समझ नहीं आता कि हम उस ट्रेड को किस तरीके से मैनेज करें। ऐसी सिचुएशन में आप अपने स्काई क्लब मेंटोर से गाइडेंस ले सकते हैं कि कैसे आप उस ट्रेड को बेटर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों, स्काई क्लब मेंबर बनने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। First one is zero cost option, जहां पे आप एक ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करवा के उस अकाउंट के थ्रू ट्रेड करने पे आपको सभी स्काई क्लब बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। Second option is a low cost payment plan, जहां पे आप two forty nine rupees per month के हिसाब से सिक्स मंथ्स या वन ईयर का प्लान चूज़ कर सकते हैं।